नमस्कार, आपका स्वागत है ऑब्जर्वेशन ऑफ वर्ल्ड में। मेरा नाम नरेंद्र साहनी है और आप देख रहे हैं woo news. 90 दिन में चीन की 60 फीसदी आबादी और दुनिया की 10 फीसदी आबादी कोविड से संक्रमित हो जाएंगे। करीब 10 लाख लोगों की मौत की आशंका भी बताई जा रही है। और ये कहा है अमेरिकी साइंटिस्ट और महामारी विशेषज्ञ एरिक फेगल-डिंग ने। जी हां, उन्होंने सोशल मीडिया पर ताबड़तोड़ चाइना की वीडियो डाली है, जिसमें लोग हॉस्पिटल्स में, सड़कों पर लंबी लंबी कतारों में आपको देखने को मिलेंगे। देखिए, एक वीडियो उन्होंने पोस्ट की है जिसमें लिखा हुआ है hospitals completely overwhelmed in China. तो डॉक्टर एरिक फेगल-डिंग, और ये मेनली चाइना से ही है पर अभी अमेरिका में रहते हैं, पर जो इनके रिश्तेदार वगैरह, जो, जो इनके रिलेटिव वगैरह है वो भी चाइना में ही है। तो कहीं ना कहीं उनको ये वीडियोज उनके माध्यम से भी मिल जाती हैं, क्योंकि आपको मालूम है चाइना के अंदर में चाइनीज सोशल मीडिया पर चीन पूरी तरह से काबिज है। वो ऐसी, अ, वीडियोज को तुरंत डिलीट करवा देता है जो उनके खिलाफ हो। और ये वीडियोज बड़ी मुश्किल से बाहर निकली हैं। ये देखिए वीडियो, इस वीडियो में हॉस्पिटल्स में इतनी बुरी हालत है, लोग नीचे ही पड़े हुए हैं। इस वीडियो में आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि चाइना के अंदर में हालात क्या हैं। बेड, कोई भी बेड आपको खाली नहीं मिलेगा। ऐसी एक वीडियो नहीं है, तमाम वीडियो मैं आपको दिखाता हूं। और वीडियो देखिए, ये एक वीडियो और भी है और इस वीडियो में दिखाया गया है कि कैसे, अ, जो मृतक हैं वो पड़े हुए हैं हॉस्पिटल्स में। चाइना के अंदर की भयावह स्थिति, अ, ये वीडियोज दर्शाती हैं कि कैसे चाइना के अंदर में, अ, क्या हालात हैं कोविड को लेकर। आपको बता दें, हम चाइना के अंदर में जीरो कोविड पॉलिसी थी जिसके तहत लॉकडाउन में रखा गया था पूरी आबादी को, पर इसी महीने ही लॉकडाउन में ढील दी गई। वो कारण था तेज विद्रोह, लोगों ने विद्रोह कर दिया था जिस वजह से चाइनीज सरकार को ढील देनी पड़ी। देखिए, ये वीडियो दिसंबर 18 की है, यहाँ पर लाइंस लगी हुई हैं और ये जो फार्मास्यूटिकल फैक्ट्री के बाहर की जो लाइन है, यहाँ पर ये जो लोग हैं वो आइबुप्रोफेन लेने पहुँचे हैं। आप समझ सकते हैं कि मेडिकल जो स्टोर्स हैं वहाँ पर इस चीज़ की इतनी कमी हो चुकी है कि लोग अब फैक्ट्रियों के बाहर लाइन लगा के खड़े हैं। आप समझ सकते हैं कि चाइना अभी किस हालात में है। जो फ्यूनरल हाउसेज हैं वो फुल हैं और इतने फुल हैं कि आप देख सकते हैं कि लंबी लंबी लाइनें लग गई हैं। आप समझ सकते हैं कि कितने लोग मर रहे हैं कोविड नाइन्टीन से। एक और फोटो जो आपके सामने दिखाई दे रही है, इसमें एक डिलीवरी बॉय फूड को लेकर जाता हुआ दिखाई दे रहा है और इस तरफ आप देख रहे हैं कि फूड जो है सो पड़े हुए हैं, क्योंकि वहाँ पर फूड डिलीवरी करने के लिए फूड डिलीवरी बॉय ही नहीं है। इतनी स्थिति खराब है कि वहाँ पर लोग काम पर भी नहीं जा रहे हैं।
ये तस्वीरें चाइना जापान फ्रेंडशिप हॉस्पिटल की हैं, जो कि बीजिंग में स्थित है। आप समझ सकते हैं कि बीजिंग के हालात ऐसे हैं जहां पर हॉस्पिटल के अंदर में ये लाशें हैं इस पैकेज में, ये डेड बॉडीज हैं इस पैकेज में। देखिए कैसे ना रखा गया है इनको और कितने हैं, क्योंकि फ्यूनरल जहां फ्यूनरल हो रहा है वहां भी लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं और लोग डेड बॉडीज को लेने भी नहीं आ रहे। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इस वीडियो में जो लोग खड़े हुए हैं लाइन लगाकर, ये अपने परिजनों की राख लेने के लिए खड़े हुए हैं। ये जो आप लाल लाल डब्बे देख रहे हो, जो पैकेज हैं, इंडिया में तो इसे कलश कहते हैं, जिसमें राख को रखा जाता है। और ये जिस साहब ने वीडियो बनाया है उसका नंबर ए डबल वन सिक्स है, यानी इस नंबर के बाद ही उसे जो है सो राख मिल पाएगी अपने परिजन की। तो आप समझ सकते हैं कि राख के लिए अब, क्योंकि कोविड के पेशेंट्स को मोस्टली जलाया ही जाता है, या फिर ये जो वीडियो है कहीं हॉस्पिटल्स के बाहर की होगी, या फिर उन लोगों ने फ्यूनरल के लिए कुछ अलग जगह बनाई होगी, वहाँ की ये वीडियो है। आप देख सकते हैं कितनी भयावह स्थिति है। लोग लाइनों में खड़े हैं अपने अपने परिजनों के डेड बॉडीज के जो राख बची हुई है उनको लेने के लिए। ये एक हॉस्पिटल है जो कि बीजिंग में है। सबसे बड़ी बात यह है कि एक आदमी, एक व्यक्ति अपनी माँ को लेकर आता है और डॉक्टर उसको इनिशियली ये कहते हैं कि ये तो मरी हुई है। और जब व्यक्ति डॉक्टर को ये कहता है कि इनकी जो बीपी है वो 125 है, तब डॉक्टर कहते हैं कि हमारे पास हमारे पास ऑक्सीजन नहीं है, वेंटिलेटर्स भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, आप इसको लेके जाओ। तो आप समझ सकते हैं कि चाइना में इस वक्त क्या हालात हैं, ना डॉक्टर्स, ना वेंटिलेटर्स, ना ऑक्सीजन। और चाइनीज़ जो सरकार है वो कह रही है कि जितनी जल्दी ये पेंडेमिक आएगा उतनी जल्दी जाएगा, फिर लोग मरे तो मरे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उनके लिए, क्योंकि लोगों को उन्होंने छोड़ दिया है मरने के लिए। आप देख सकते हैं कि इन्होंने और वीडियो भी डाली, ये देखिए, ये वीडियो आपको दर्शाता है कि कैसे एक व्यक्ति पड़ा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर हॉस्पिटल्स में ना ही वेंटिलेटर है, ना डॉक्टर है, ना ही बेड है, और नीचे ही लेटा हुआ है। ये चाइना का जो मेडिकल सिस्टम है ना, वो कोलैप्स कर चुका है। और कोलैप्स क्यों कर चुका है? क्योंकि चाइना ने इन तीन सालों में लोगों को सिखाया ही नहीं कि कैसे लड़ना है कोविड से। ये देखिए, ये एक वीडियो और है जो कि 16 दिसंबर की है, जिसमें एक डिलीवरी बॉय है, वो फीवर के कारण गिर पड़ता है बारिश में ही। ये तमाम वीडियो जो हैं वो दिल को बेचैन करती हैं और आपको और हमको सोचने पर मजबूर करती है कि चाइना इतनी बड़ी घटना को कैसे छुपा रहा है पूरी दुनिया से। ये देखिए जो बेड हैं, ये बेड पर भरे पड़े हैं, जो डेड बॉडीज़ हैं कैसे भरे पड़े हैं। ये देखिए, ये वीडियो आपको सोचने पर मजबूर करेगी कि जब हुकूमत किसी तानाशाह के पास आती है तो उसका मंजर क्या होता है, तो मंजर वो ऐसा ही होता है। देखिए एक एक और वीडियो है जिसमें भरे पड़े हैं हॉस्पिटल जो डेड बॉडीज से। देखिए चारों तरफ डेड बॉडीज डेड बॉडीज आपको मिलेंगी। अब इन तमाम तीन सालों के अंदर में देखा जाए, चीन जो है वो आइसोलेशन के भरोसे ही था। उसने अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर ध्यान ही नहीं दिया, वो कमज़ोर का कमज़ोर ही रहा। अगर वैक्सीनेशन की बात करें तो 38 परसेंट यानी 38 परसेंट लोगों ने ही वैक्सीनेशन करवाया। तो देखा जाए लोगों में ओवरऑल इम्यूनिटी डेवलप ही नहीं हुई। अब इन तमाम तस्वीरों को देखते हुए आप ये पूछेंगे क्या भारत में भी खतरा है? तो जो जानकार हैं वो ये बता रहे हैं भारत में चीन जैसा खतरा नहीं है, क्योंकि हमारे देश में वैक्सीनेशन के तीन राउंड हो चुके हैं, लोगों में इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है और आप समझ सकते हैं कि इतने संसाधन होने के बावजूद भी चाइना अपनी इतनी बड़ी आबादी को वैक्सीनेट नहीं कर पाया। ये सबसे बड़ी चूक हुई है शी जिनपिंग की सरकार से। इन तमाम खबरों पर, इन तमाम वीडियोज को देखकर आप क्या सोचते हैं, चाइना में क्या स्थिति है? ये जो वीडियोज हैं ये सही है या गलत है? आपकी क्या राय है? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद। जय हिंद।